हेलो दोस्तों welcome back to my channel. So आज मैं बताऊंगा कि अगर आपको घर के लिए मैट लेने हैं या कालीन टाइप का कुछ लेना है, कालीन नहीं बोलते हैं इसको, मतलब अच्छे क्वालिटी का मैट जो साइज़ डिफरेंट डिफरेंट साइज़ होता है, five by seven, four by four, three by four, तो आप गुड़गांव के बंजारा मार्केट से जाके परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी अच्छी क्वालिटी के मैट आपको मिल जाएंगे जो आप घर में डाइनिंग रूम या गेस्ट रूम में लगा सकते हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल दिखता है। तो मैं बंजारा मार्केट से ही गया था, वहाँ से भी मैं अपने घर के लिए मतलब परचेज़ किया था। एक किचन के लिए परचेज़ किया था थ्री बाई फोर का, और फाइव बाई सेवन का मैंने परचेज़ किया था अपने लिविंग रूम के लिए कि उसके ऊपर मैं अपना डाइनिंग टेबल लगा सकता हूँ, जिससे काफ़ी ब्यूटीफुल दिखेगा वो। यहाँ पे क्या है कि काफ़ी डिफरेंट वैरायटी के मिल जाते हैं, साइज़ भी मतलब कि गेट के सामने रखने वाले, हाँ बहुत सारे क्वालिटी के मिल जाते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर आप घर में टाइल्स लगाए हुए हैं तो अगर टाइल्स लग रहा है तो नॉन स्किड ही लें, अगर पीछे जो रबड़ का लगा रहता है उसको लें, अदरवाइज़ हाँ थोड़ा इंसिडेंट भी हो सकते हैं, वैसे मतलब बंदा कोई गिर भी सकता है, एक्सीडेंटल होगा अगर आप नॉन स्किड नहीं लेते हैं तो। अगर छोटे छोटे लेते हैं तो जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैं किचन के लिए ले रहा था, नीचे वाला जो था वो मैंने डाइनिंग रूम के लिए लिया था अपने, ये फाइव बाई सेवन का है और एक थ्री बाई फोर का था। इनके पास बहुत सारे डिफरेंट वैरायटी के थे। ये मैट देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे क्वालिटी के हैं। ये लोअर क्वालिटी से लेके हायर क्वालिटी के रखते हैं और price कोड काफ़ी हाई करते हैं। जैसे ये देख सकते हैं जो ये रेंज है ये फाइव बाई सेवन के सारे हैं। इनका ये रेंज कोड करते हैं छः हज़ार सात हज़ार इसे कोड करते हैं, काफ़ी हायर। लेकिन एक क्या हुआ था कि इंसिडेंटली जब मैं गया था यहाँ पे तो पहले ही दुकान में मैंने इन किया था, वहाँ पे एक बंदा था जो अभी मैं अब अब जब भी बंजारा मार्केट जाएँ तो मतलब लेट ना जाएँ, वीकेंड में जा रहे हैं तो जल्दी जाएँ, जिससे क्या होगा कि आप आसानी से मतलब कि बार्गेनिंग कर लेंगे और अच्छे price पे सामान परचेज़ कर लेंगे। शाम में क्या होता है, बहुत सारे लोग जाते हैं और उस समय आप बार्गेनिंग नहीं कर सकते हैं क्योंकि एक दुकान में बहुत सारे लोग रहते हैं, उनको सारे को मैनेज करना होता है। तो मैं बता रहा था कि जो फाइव बाई सेवन का था वो मैं इंसिडेंटली मतलब एक दुकान में गया, वहाँ पे भैया था, वो बोल रहा था कि पंद्रह सौ में आप इसे ले आ सकते हो। लेकिन उस वाले में इशू क्या था कि थोड़ा सा मतलब कि वाइट कॉटन टाइप का लगा हुआ था, वो पैक नहीं था, थोड़ा गंदा था। तो मैंने बोला ठीक है भैया आप नंबर दे दो अपना, मैं बाद में आके देख लूँगा अगर, क्योंकि ये बहुत हैवी है, मैं लेकर घूम भी नहीं सकता हूँ। तो मैंने उसे टोकन मनी भी नहीं दिया था, मैं सोचा कि मार्केट में देख लेता हूँ और कहीं और अच्छे मिल जाएंगे तो मैं उसको ले लूँगा। तो अब मुझे एक आइडिया मिल गया था कि इसके price इसी के बीच में होने चाहिए, पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच में ही मुझे पे करना है, उससे ज़्यादा पे नहीं करना है मुझे।
सो जो मैं पिछले वाली शॉप में दिखा रहा था कि जो वो मैट था फाइव बाई सेवन का, उन्होंने कोट किया था सेवन थाउज़ेंड। मैंने बहुत लो price बताया, भैया बारह सौ में दे पाऊँगा। मैं पीछे मार्केट में देख के आया था कि बारह सौ में मिल रहा है। तो भैया देने को रेजिन राज़ी नहीं था। बाद में क्या हुआ कि वो, वो, वो price हाई कोट करते करते मैंने उसे अठारह सौ रुपये पे किया था और जिसमें वो देने के लिए एग्री हो गया। काफ़ी अच्छा कालीन था। जब भी आप मैट ख़रीदें, वो काफ़ी अच्छा मैट था। जब भी आप मैट ख़रीदें तो ध्यान रखें उसमें से रुआ ना निकले, मतलब उसको एक बार हाथ से नोच करके देख लें। अगर उसमें से रुआ निकलता है तो काफ़ी घर में मतलब कि और रुए निकलेंगे जो का, आप ही काफ़ी इरिटेट होंगे और साफ़ सफाई में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी आपकी। तो मैंने नोच के देख लिया था कि निकल नहीं रहा था कुछ भी। हल्का सा भी अगर हाथ में आता है तो उसे परचेज़ ना करें, क्योंकि वो घर को आपको गंदा कर देगा और हमेशा निकलते रहेगा उसमें से। सो ये सब बारीकियाँ हैं। अगर आप इस पर ध्यान रखते हैं तो आप अच्छे आ, मैट काफ़ी कम price पे यहाँ से ले सकते हैं। देख सकते हैं ये फाइव बाई सेवन के बंडल बंडल पैक्ड हैं। इनका रेंज वही पंद्रह सौ से दो हज़ार, बाईस सौ, मैक्सिमम पच्चीस सौ आप दें, क्योंकि अगर यही मैट आप बाहर से ख़रीदते हैं किसी भी shopping मॉल से तो काफ़ी हाईली price कोटेड होता है और ब्रांड के नाम पे। सेम यहाँ पे बेचते हैं। आ, मुझे आइडिया नहीं कहाँ से लाते हैं, लेकिन काफ़ी चीप price पे यहाँ पे मिल जाता है। ये सब देख सकते हैं काफ़ी सस्ते वाले हैं एक घर के सामने रखने लगाने के लिए। तो इनको आप वैसे जनरली परचेज़ कर रहे हैं तो देख लें नॉन स्किड हो, अगर नॉन स्किड नहीं हो तो बहुत दिक्कत होगी आपको। जैसे ये देख सकते हैं नॉन स्किड नहीं है, ये पीछे जो है सेम लगा हुआ है तो ये बहुत सारा स्लिपरी होगा। ये देख सकते हैं इसी भैया के बारे में बात कर रहा था, देख लें वाइट वाइट लगा हुआ है। ये फाइव बाई सेवन का था, काफ़ी अच्छे क्वालिटी का दिख रहा था और मेरे घर के मतलब इंटीरियर से मैच हो रहा था। ब्लू ही मुझे परचेज़ करना था। उन्होंने पहले ही कोट कर दिया था कि मैं इसका पंद्रह सौ लूँगा। बस इसी से मुझे आइडिया मिल गया था कि मुझे कितना पे करना है बाकी के लिए। सो आप अगर कुछ परचेज़ करने जा रहे हैं तो ज़रूर वीडियो देखें किसी न किसी का, उनसे price का आइडिया मिल जाएगा। क्योंकि मैं वहाँ से एक लैम्प लेके आया था जो मैं बारह सौ तेरह सौ रुपये पे किया था, लेकिन फ्लिपकार्ट पर सेम लैम्प सात सौ आठ सौ में मिल रहे हैं। तो आप वहाँ पे जाएंगे, चीज़ें अच्छी लगेंगी तो आप price पे कर देंगे जितना मांगे हो। अगर आप वीडियो देखते हैं तो कुछ ना कुछ आप बचा सकते हैं और उनको भी मार्जिन होता है, ऐसा नहीं अगर वो दे, दे रहे हैं तो कुछ ना कुछ मार्जिन है उनको, तभी वो बेच रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो आ, आप उनको आ, कम पैसे दे रहे हैं। तो देख सकते हैं सारे जो हैं काफ़ी अच्छे क्वालिटी के मैट थे भैया इन भैया के पास, इनके पास भी अच्छे थे। ये एंट्री पॉइंट पे ये दिया हुआ है, यहाँ पे सारे मतलब मैट ही मैट मिलेंगे आपको। यहाँ पे देख सकते हैं मैं किचन के लिए देख रहा था, लेकिन काफ़ी शार्प शाइनिंग था तो मैं इसे ना लिया। इसके बगल में ही एक और था जो उन्हीं टाइप का था, यहाँ पे लगा हुआ है यहीं पे, तो मैं उसको ले लिया था। तो उसका मतलब वो price शायद three by two point five three है ना।